शनिवार 26 अगस्त को अमेरिका के मिसिसिपी में याजू नदी से शिकारियों ने इस मगरमच को बाहर निकाला। उन शिकारियों की पहचान तान्ना वाइट, डॉन वुड्स, विल थॉमस और जॉय कलाक के रूप में सामने आई है। नमसकार डेश ओन लाइन में आपका अमेरिका के मिसिसिपी में शिकारियों ने कमाल कर दिया। उन्होंने साथ घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद 14 फीट से अधिक लंबे मगरमच को पकड़ा है। उसका वजन 800 पाउंड, लगभग 363 किलोग्राम से अधिक बताया गया है। शिकारियों ने इस विशाल को दरावना बताया है। यह मिसिसिपी में आप तक पकड़े गए किसी भी मगरमच की तुलना में। बड़ा और भारी है। इस तरह शिकारियों ने इसे पकड़ कर एक खास रिकॉर्ड बनाया। मीडिया की रिपोर्ट के अनुसार शनिवार 26 अगस्त को अमेरिका के। मिस मिसिपी के वाइल्ड लाइफ, फिशरीज और पार्क्स डिपार्टमेंट ने इस मगरमच की एक फोटो फेस्बुक पर शेयर की। डिपार्टमेंट ने अपने पोस्ट में लिखा सबसे लंबे मगरमच पकड़े के लिए। मिसिपी के इन शिकारियों टानन वाइट, डॉ सपने से की, वहीं एक अन्य शक्स ने कमेंट करते हुए मगरमच को राक्षास जैसा बताया, यह मगरमच इतना भयावे है कि देखकर अच्छे अच्छों के पसीने छूट जाएंगे, आखिर क्यों पकड़ा गया मगरमच? मिसिपी में पालतु कुत्तों को खाय जाने की श शक्कत के बाग, यह मगरमच पकड़ा गया, उन्होंने बताया कि हमने मगरमच को आठ या नौ बार हुप किया, और लेकिन वह बार हुप को तोड़ देता था, वह नीचे जाता, बैठता, और फिर उच्छलता था, आखिर कार वे मगरमच को पकड़ने में काम्याब रहे, डॉन वुड्स ने आगे कहा, इतने बड़े मगरमच को देखकर, हम हेरान थे, आपको सच बताऊं तो, यह अवास्तविक था, मिसिसिपी में पहले 14 फीट लंबा, और 766.5 पाउंड से कम वजन का मगरमच, पकड़ा गया था, मगरमच सरीसरिपो का एक समूह है, जिसमें म अगरमच, घरियाल, कैमन आदी शामिल है,